आपके पास redmi 13C है या 13 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप Facelock सेट कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। Facelock के लिए आप यहाँ पे जाएंगे सेटिंग पे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे और इसके बाद पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे आपको क्लिक कर लेना है। फेस अनलॉक पे क्लिक कर लेंगे, वेट कर लेंगे, अपने फ़ोन का लॉक एंटर करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे, वेट करना है। नेक्स्ट कैमरा खुल जाएगा, यहाँ पे अपना फेस ऐसे डिटेक्ट कर लेंगे ये, और इसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आ जाती हैं Facelock से रिलेटेड, तो यहाँ से आप ऐड, इसको फेस को देख सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, दूसरा फेस यहाँ पे एंटर करके ऐड कर सकते हैं। तो ये बैक हो गया है, एक बार वापस से जाएंगे, ठीक है। कुछ अल्टरनेटिव फेस जैसे कि चश्मे के साथ, मास्क के साथ ऐसे। और अनलॉक फेसिंग यूज़, अनलॉक के लिए फेस डेटा ऑन रखेंगे, अदरवाइज़ आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा, ये बंद है तो। और ये स्टे ऑन लॉक स्क्रीन, ये वाला ऑप्शन आप बंद कर देंगे डायरेक्ट अनलॉक के लिए। अगर स्वाइप का ऑप्शन चाहिए तो इसे ऑन कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे ये वाला एक इम्पॉर्टेंट ऑप्शन होता है नोटिफिकेशन का, जैसे कि आपका फ़ोन है तो ये आपका फेस वेरीफाई करके ही आपको नोटिफिकेशन की डिटेल दिखाएगा, कोई और देखेगा तो ये नोटिफिकेशन शो नहीं करेगा उसको, ठीक है। और allow face unlock when screen light up, इसको ऑन करने का मैं आपको रिकमेंडेशन नहीं करती हूँ, क्योंकि इसे ऑन करने से क्या होता है कि अंधेरे में तो स्क्रीन की लाइट बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होके Facelock अच्छे से काम करता है आपका, लेकिन बैटरी ड्रेन बहुत होती है, बहुत जल्दी होती है। तो इसको मैं बंद करके आपको रेकमेंड करूँगी। अगर अंधेरे में काम नहीं कर रहा है तो थोड़ी लाइट को यहाँ से बढ़ा लेंगे, बाद में कम कर देंगे, लेकिन इसको मत ऑफ ऑन करना। इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे, ठीक है। और अब यहाँ पे Facelock देख सकते हैं ऐसे करके खुल रहा है, और ये स्वाइप का ऑप्शन जो कि मैंने आपको कहा था आपकी मर्जी है ऑन ऑफ करना है तो, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे वापस से सेटिंग पे जाएंगे। तो एक चीज़ जो मैंने आपको बोला था कि अगर आपका Facelock काम नहीं कर रहा है तो किस वजह से काम नहीं करता है, एक तो ये ऑप्शन प्रॉब्लम होता है कि आपके फ़ोन पे किसी और ने Facelock अपना एंटर कर दिया है, तो अब आपको यहाँ पे Facelock डिलीट कर देना है, वापस से सेट करना है, ठीक है। जितने भी फेस ऐड है यहाँ से डिलीट करके वापस से ऐड कर लेंगे अपना वाला फ्रेश, तो Facelock काम करना स्टार्ट कर देगा। और दूसरा एरर तब आता है कि जब ये वाला ऑप्शन बंद होता है और आप सोचते हो कि भाई मैंने Facelock लगाया तो था लेकिन काम नहीं कर रहा है, देख सकते हैं।
और वापस से अगर आप सेटिंग पे आके देखते हैं कि यहाँ पे Facelock आपका नहीं लगा हुआ है, तो इसको आप ऑन कर देंगे तो Facelock आपका ऑन हो जाएगा। ठीक है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे, ये वाला ऑप्शन ऑन होना चाहिए। तो ये हो गई आपकी Facelock की प्रॉब्लम फिक्स। अब अगर रिमूव करना है तो Facelock पे जाके डिलीट फेस डेटा पे जाके ओके कर देंगे, बैक कर देंगे, आपका फेस डेटा डिलीट हो चुका है। अब फ्रेश तरीके से ऐड कर लेंगे। ठीक है, इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।